दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा अमल बताने वाले हैं जो हर इंसान आसानी से कर सकता है। दोस्तों, बस आपको अपने महबूब की तस्वीर पर अपनी उंगली रखकर इस अमल को करना है। अल्लाह के करम से आपका महबूब सारी जिंदगी आपसे दूर नहीं जाएगा, आपसे बात करने पर आपका महबूब मजबूर हो जाएगा। दोस्तों, ये अमल जो है यह महबूब के सीधा दिल पर असर करेगा। आप अब इतना समझे कि आपके महबूब का दिल दिमाग सिर्फ आपके हुक्म पर चलेगा। अगर एक लड़का और एक लड़की आपस में मोहब्बत करते हैं और एक दूसरे मिलना चाहते हैं और दोनों में से कोई एक नाराज हो गया है या दोनों में से कोई एक किसी को पसंद करता है और दूसरा शख्स पसंद नहीं करता, तो आप निकाह की ख्वाहिश रखते हुए इस अमल को कर सकते हैं। किसी को मोहब्बत पर मजबूर कर देने वाला ये अमल है। किसी को अपनी तरफ माइल करने वाला ये अमल बहुत पावरफुल है और किसी के दिल में अपने लिए बेपनाह मोहब्बत पैदा करने वाला ये अमल है। अगर कोई शख्स आपसे नाराज है तो आप उसे राजी करने के लिए भी यह अमल कर सकते हैं। दोस्तों, आपको इस अमल को एक ही दिन करना है इंशाअल्लाह। अगर आप सुबह करेंगे इस अमल को तो रात तक इसका रिजल्ट मिल जाएगा। अगर आप रात को ये अमल करेंगे तो सुबह तक इसका रिजल्ट मिल जाएगा। जब आप इस अमल को महबूब की तस्वीर पर उंगली रखकर करेंगे तो ये सीधा उसके दिल पर असर करेगा और वो शख्स आपसे बात करे बगैर नहीं रह सकेगा। दोस्तों, ये अमल बहुत ही आसान है, चंद कलिमात का ये अमल है। दोस्तों, वजीफा यानी अमल बताने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, बस आप इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में अपनी दुआ लिख दीजिए ताकि सभी दुआओं पर सभी लोग आमीन बोल सके। इससे आप सभी की दुआएं कबूल होगी इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, किसी को अपना बनाने के लिए, किसी के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करने के लिए, किसी को भी अपनी मोहब्बत पर मजबूर कर देने के लिए आपको अपने महबूब की तस्वीर लेनी है। दोस्तों, तस्वीर लेने के बाद आपको दाएं हाथ की शहादत वाली उंगली उसकी तस्वीर पर रखनी है और आपने तैंतीस मर्तबा ये कलिमात, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, आपको ये कलिमात तैंतीस बार पढ़ना है। जब आप ये कलिमात पढ़ ले तो आपको अपने महबूब की तस्वीर पर दम कर देना है। दोस्तों, याद रहे, जब आप ये अमल शुरू करने से लेकर आखिर तक आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि जब आप ये अमल करें तो आपकी शहादत वाली उंगली आपके महबूब की तस्वीर पर हो। फिर आपको सब्र रखना है।
दोस्तों, जैसे जैसे आप अपनी उंगली को उसकी तस्वीर पर घुमाएंगे तो उसका दिल आपके तरफ फिर जाएगा। बस दोस्तों, आपको इतना ही अमल करना है। ये अमल करने के बाद आप खुद देखेंगे कि इस अमल में कितनी बरकतें हैं। आइए अल्लाह पाक से दुआ करते हैं। या अल्लाह, जो लोग भी अपनी जायज़ मोहब्बत को लेकर बेचैन हैं, मेरे मालिक तू उन सब की दुआ कबूल कर ले। जो लोग भी इस वीडियो को देखकर अपनी अपनी मुरादें लेकर आए हैं, मेरे करीम मालिक तू उन सब के दिलों की दुआओं को कबूल कर ले। दोस्तों, कमेंट में आमीन ज़रूर लिखे, क्या पता किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करके आगे शेयर ज़रूर करें।